हेलो गाइज, मैं हूं गौतम और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हरियाणा कॉलेज एडमिशन 2021-22 के ऊपर। दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पर आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो आउट हो चुकी है।
तो अब
जिनका नाम मेरिट लिस्ट में आ गया है उनको आगे क्या करना है, यानी कि क्या स्टेप्स हैं जो उनको फॉलो करने हैं, ठीक है, तो उनके ऊपर हम बात करने वाले हैं गाइज। तो गाइज आज की वीडियो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, वीडियो को कम्प्लीटली देखिए। अगर आपका नाम मेरिट लिस्ट में आ गया है तो कोई भी गलती आपको नहीं करनी है, जैसा मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आपको करना है, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइज सबसे पहले तो यार आपको बहुत सारी कॉन्ग्रेचुलेशंस अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ गया है तो, ठीक है। अब बात करते हैं आपको करना क्या है। तो गाइज आपको यहाँ पर दो काम करने हैं। अब सबसे पहला काम है फीस सबमिशन और दूसरा काम है फिजिकली या फिर कहें कि ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब ये दोनों हैं क्या, इनमें आपको क्या करना है वो सब कुछ मैं आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइज देखिए, सबसे पहले जैसे ही आपका मेरिट लिस्ट में नाम आए, सबसे पहला काम आपका होना चाहिए फ़ीस सबमिट करना, ठीक है। गाइज यहाँ पर फ़ीस सबमिट करने के लिए आपको कुछ टाइम दिया जाता है। जैसे कि आपको पता है कि भाई हरियाणा की जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है वो 11 सितंबर को आई है, तो अब यहाँ पर उसका टाइम दिया गया है कि 15 सितंबर तक आप उसकी फ़ीस है वो सबमिट कर सकते हो, ठीक है। ये नहीं है कि भाई कोई 16 तारीख को जा रहा है फ़ीस सबमिट करने तो 16 तारीख को उसकी फ़ीस भी सबमिट नहीं होगी, ना वो फिर एडमिशन ले पाएगा, उसका नाम ही कट कर दिया जाएगा, ठीक है।
और फिर से अगर
उसको एडमिशन चाहिए तो उसको पूरा प्रोसीजर फिर से करना पड़ेगा, ठीक है। तो गाइज़ ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। 15 सितंबर तक आपको यहाँ पर अपनी फ़ीस है वो सबमिट कर देनी है, ठीक है। बात करते हैं फ़ीस सबमिट कहाँ पर होगी, कैसे होगी, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कहाँ पर होगी। तो गाइज़ फीस सबमिट आप ऑनलाइन कर सकते हो और ऑफलाइन कर सकते हो, ठीक है। यानी कि ऑफलाइन का मतलब ये है कि आप कॉलेज जाके भी कर सकते हो और यहाँ पर आप किसी भी साइबर कैफ़े से या फिर खुद भी अगर आप यहाँ पर पेमेंट वगैरह यूज़ करते हैं डिजिटल, तो यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू कर सकते हो, ठीक है। कहाँ पर करनी है उसकी बात करें तो गाइज़ यहाँ पर आपने जहाँ रजिस्टर किया था उसी पोर्टल के ऊपर, यानी कि D H E admissions dot N I C dot in, ध्यान से सुन लीजिए, आपको दिखाई भी देगा यहाँ पर स्क्रीन पे D H E admissions dot N I C dot in. इसके ऊपर यहाँ पर आपको लॉगिन करना है अपने यूज़र आईडी पासवर्ड से। उसके बाद आपको डिटेल्स मिल जाएंगी फ़ीस की, वहाँ पर आपको अपनी फ़ीस है वो पे करनी है, जो रिसिप्ट होगी वो डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। तो ये बात हो गई fees payment की, ठीक है। आप ऑनलाइन भी कर सकते हो, ऑफलाइन भी कर सकते हो। सेकंड स्टेप गाइज यहाँ पर आता है डॉक्यूमेंट सबमिशन या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऑफलाइन, ठीक है। अब आप कहेंगे कि भाई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो यहाँ पर हो गया था जब हमने रजिस्ट्रेशन किया, तो मैं आपको बता दूं कि भाई वो जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था जिसे हम ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बोल रहे थे, जो कि आपका 18 अगस्त से लेकर 8 सितंबर तक चला है, वो यहाँ पर एक फॉर्मेलिटी थी, आप ये कह सकते हैं, या फिर मैं कहूँ कि वो एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था जिसमें आपके जो नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स हैं जो यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी वगैरह दिखाते हैं उनको चेक किया गया था, ठीक है।
तो गाइस
जैसे कि भाई आपकी सर्टिफिकेट हो गई टेंथ ट्वेल्थ की जो आपने अपलोड की थी, ठीक है, कि भाई आपके इतने नंबर हैं भी या नहीं जो आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। ये तो नहीं है कि भाई आपके कभी आप फेल ही हो और फॉर्म भर दिया आपने, ठीक है। तो ये सब कुछ चेक करने के लिए किया गया था। लेकिन अब यहाँ पर आपका एडमिशन हो रहा है, आप कॉलेज की फैमिली का एक पार्ट बन रहे हो, तो बिल्कुल यहाँ पर आपका अच्छे से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और वो भी ऑफलाइन होगा, यानी कि सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपको कॉलेज में जमा करवाने पड़ेंगे। जैसे कि गाइज आपने देखा भी होगा, ऑब्जर्व किया होगा, जब हमने वीडियोस बनाई थी important documents for college admission, तो उसमें हमने आपको कितने सारे डॉक्यूमेंट्स बताए थे कि भाई आपको ये ये डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे, ठीक है। लेकिन जब आपने रजिस्टर किया तो आपने यहाँ पर हमें कमेंट भी किया था कि भाई इतने डॉक्यूमेंट्स तो हमें नहीं चाहिए। तो गाइज वो जो आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम नहीं चाहिए थे वो आपको अब चाहिए होंगे, ठीक है। जैसे आपकी बैंक की कॉपी वहाँ पर नहीं मांगी गई थी, लेकिन अब यहाँ पर होगी बैंक की कॉपी, ठीक है, चेक। इसके बाद हम बात करें यहाँ पर आपकी डोमिसाइल है, वहाँ पर सिर्फ ये पूछा गया था कि भाई डोमिसाइल है या नहीं है, यहाँ पर आपकी चेक भी होगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट है, वो भी आपकी चेक होगी, ठीक है। करेक्टर सर्टिफिकेट है, वो भी दोबारा चेक होगी। यानी कि सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको एक बार फिर से यहाँ पर सबमिट करवाने पड़ेंगे, ठीक है। तो गाइज इसे ही हम बोलते हैं college document verification after admission, यानी कि एडमिशन होने के बाद यहाँ पर जो वेरिफिकेशन होता है उसे हम यहाँ पर ये बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर यहाँ पर आपको अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैंने आपको अभी बताए, ठीक है। और यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स रजिस्ट्रेशन के टाइम दिए थे वो भी दोबारा लेके जाने हैं, और वो सारे के सारे अपने जहाँ भी आप एडमिशन ले रहे हो जिस भी कॉलेज में, वहाँ पर जमा करवाने होते हैं, वहाँ पर वेरीफाई करवाने होते हैं, ठीक है। अब ये मत सोचना कि भाई वो ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट लेके रख लेंगे, नहीं, यहाँ पर आपको फ़ोटोकॉपी देनी है। एक दो डॉक्यूमेंट ऐसे होते हैं जो आपको ओरिजिनल भी यहाँ पर सबमिट करने होते हैं। जब आप कॉलेज से जाओगे तो अपने आप एडमिशन के टाइम, यानी कि जहाँ भी फिर फर्दर एडमिशन लोगे पीजी में, तो अपने वहाँ से आप वापस ले सकते हो, ठीक है। तो गाइज़ ये यहाँ पर हो गया आपका कॉलेज का ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, नहीं ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। ऑनलाइन तो पहले हो चुका। तो गाइज़ ये दो मेथड्स होते हैं आपके जो आपको अब यहाँ पर आपका मेरिट लिस्ट में अगर नाम आ गया है तो यहाँ पर आपको अब अप्लाई करने हैं। सबसे पहले आपको फ़ीस सबमिट करवानी है, देन आफ्टर यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अपने डॉक्यूमेंट्स हैं वो सबमिट करने हैं। अब बात करें फ़ीस सबमिशन है गाइज, उसके लिए यहाँ पर आपके पास 15 सितंबर तक का टाइम है। बात करें सेकंड नंबर पे डॉक्यूमेंट यहाँ पर सबमिशन है, उसके लिए अभी तक कोई कंफर्म अपडेट नहीं आई है कि भाई किस कॉलेज का कब होगा। तो वो आई थिंक सभी कॉलेज हैं वो अपने बेसिस पर आपको इन्फॉर्म करेंगे, यानी कि उनके पास आपकी डिटेल्स तो हैं, ईमेल भी है, फ़ोन नंबर भी है, तो आपको यहाँ पर अलर्ट रहना है। आपके पास ईमेल या फ़ोन पे कोई भी मैसेज आ सकता है, वरना अगर कोई मैसेज यहाँ पर सभी के लिए आएगा वेबसाइट के ऊपर तो हम आपको बता देंगे, ठीक है। सो गाइज आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।